हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सभी भाई बहनों को हमारे तरफ से, AK Exam Cycle की तरफ से। दोस्तों आप लोग हमारे चैनल से जल्दी से जल्द जो है जुड़ जाइए। कुछ हम जो है महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ जो आज हम चर्चा करेंगे, जो कि परीक्षाओं में जो है आज के परीक्षाओं में पूछे जाने का संभावना बहुत ज़्यादा बना रहता है। किसी भी सब्जेक्ट से अगर देखा जाए तो महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को जो है हम एक एक करके वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों के पास प्रोवाइड करते चले जा रहे हैं दोस्त। तो बस आप लोग जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे हमारे भाई बहन जो नहीं जुड़े हैं इस चैनल के साथ जुड़ जाएं और हम अपना जो है टॉपिक स्टार्ट कर सकें। तो दोस्तों हमारा जो टॉपिक है हम ऐसे नहीं बताएंगे, हम सीधे जो है डायरेक्ट स्क्रीन पे आ रहे हैं अपने टॉपिक के साथ, जिससे कि आप लोग खुद पहचान सकें कि किस सब्जेक्ट से यह टॉपिक लिया गया है। थोड़ा आप लोग भी जो है माइंड को जो है एकत्रित करिए। तो दोस्तों चलो एक बार ज़्यादा से ज़्यादा जो है जल्द से जल्द शेयर कर दीजिए और हम अपने टॉपिक को जो है स्टार्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारा टॉपिक जो है वो पर्यावरण से है, पारिस्थितिकी जगत पर्यावरण से रिलेटेड है, जो कि जनरल पर्यावरण जो है जीके के अंतर्गत हमेशा परीक्षाओं में जो है अक्सर पूछा जाता है। तो प्रकृति क्या है? प्रकृति व्यापकतम अर्थ में प्राकृतिक, भौतिक या पदार्थिक जगत या ब्रह्मांड है। क्या है प्रकृति जो है? प्रकृति जो हमारा है वह व्या जो है व्यापकतम अर्थ में जो है उसे हम प्राकृतिक, भौतिक या पदार्थिक जगत या ब्रह्मांड कहते हैं। प्रकृति का संदर्भ भौतिक जगत के दृग विषय से होता है। किससे होता है? भौतिक जगत के दृग विषय से हो जा हो सकता है और सामान्यतः जो है जीवन से भी हो सकता है हमारा प्रकृति। प्रकृति का जो है अध्ययन विज्ञान के जो है अध्ययन का बड़ा हिस्सा माना जाता है। यद्यपि मानव जो है प्रकृति का हिस्सा है, मानवीय क्रिया को प्रायः अन्य प्राकृतिक दृग जो है दृग विषय से अलग श्रेणी के रूप में समझा जा सकता है या समझा जाता है, जिसे हम प्रकृति के रूप में जो है जानते हैं। दोस्तों पृथ्वी जो है, पृथ्वी क्या है? पृथ्वी एकमात्र ग्रह है। क्या है? एकमात्र ग्रह है। जीवन का समर्थन करने के लिए जाना जाता है।
जो है पृथ्वी जो है जीवन का समर्थन करने के लिए जाना जाता है और इसकी प्राकृतिक जो है प्राकृतिक विशेषताएँ वैज्ञानिक अनुसं जो है अनुसंधान के कई क्षेत्रों का जो है विषय माना जाता है। सौर मंडल के भीतर यह सूरज के निकटतम तीसरा है। पृथ्वी जो है हमारा वह सूर्य के जो है सूरज जो हमारा है उसके निकटतम ग्रहों में से यह तीसरे नंबर पे आता है। यह सबसे बड़ा स्थलीय ग्रह है और पांचवा सबसे बड़ा समग्रह है। इसकी सबसे प्रमुख जलवायु विशेषताएँ इसके दो बड़े ध्रुवीय क्षेत्र, क्या है? दो बड़े ध्रुवीय क्षेत्र, दो अपेक्षाकृत संकीर्ण समशीतोष्ण क्षेत्रों और उपोष्ण कटिबंधी क्षेत्रों में जो है उष्ण कटिबंधी एक विस्तृत के रूप में जो है यह हमारा जो है पृथ्वी फैला हुआ माना जाता है। वर्षा के साथ अलग अलग जगत, कहने का मतलब जो है पृथ्वी जो है वह वर्षा के साथ जो है वह अलग अलग जगह अलग अलग होती है। प्रति वर्ष कई मीटर पानी से मिलीमीटर से भी कम। पृथ्वी की सतह का इकहत्तर प्रतिशत नमक पानी महासागरों द्वारा जो है यह कवर किया गया है। कहने का मतलब जो हमारा इकहत्तर परसेंट जो पानी है वह खारा पानी है, नमकीन पानी है, जो नम नमक उसमें घुला हुआ है, खारा पानी जो कि महासागरों द्वारा जो है यह चारों तरफ से यह घिरा हुआ है। उत्तरी महाद्वीप में जो है अधिकांश सब जो बसी हुई ज़मीन के साथ जो है महाद्वीपों और द्वीपों के जो है यह वहाँ पे पाए जाते हैं। पृथ्वी के भूवैज्ञानिक और जैविक प्रक्रियाओं के माध्यम से विकसित हुई, मतलब यह कहने का मतलब है कि जो हमारा पृथ्वी है यह भूवैज्ञानिक और जैविक प्रक्रियाओं के माध्यम से जो है यह विकसित हुई है, जो मूल स्थितियों के निशान छोड़ चुके हैं। बाहरी सतह को कई धीरे धीरे उत्प्रवासन जो है टेक्टोनिक प्लेट्स, जो टेक्टोनिक प्लेट्स है उसमें जो है यह पृथ्वी विभाजित किया गया है। इंटीरियर सक्रिय रहता है, इंटीरियर जो है वह सक्रिय रहता है। प्लास्टिक की मेल्ट की एक मोटी परत और एक लोहे से भरी हुई कोर जो एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करती है। यह लौह कोर एक ठोस आंतरिक चरण से बना है और एक द्रव्य बाहरी चरण है। कोर में जो है संवहन जो है संवहनी गति डायनेमो एक्शन के माध्यम से विद्युत धाराओं को उत्पन्न करती है और ये फिर जो है भूचुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करते हैं। वायुमंडलीय स्थितियों को जीवन रूपों की उपस्थिति से मूल स्थितियों में काफ़ी बदलाव किया गया है जो पारिस्थितिकी संतुलन बनाते हैं।
जो सतह की स्थितियों को स्थिर करती है। कहने का मतलब जो हमारा पृथ्वी है वह इकहत्तर परसेंट जो है वह खारा पानी के साथ जो है महाद्वीपों जो है महासागरों के साथ जो है वह चारों तरफ से घिरे हुए हैं, जो कि बाकी जो बचता है वह कुछ परसेंट जो है वह नदियों तालाबों के माध्यम से पीने योग्य जो है एक या दो परसेंट पानी जो है पीने योग्य रहता है, शुद्ध माना जाता है। इसी के साथ जो है कुछ इसमें जो है भूवैज्ञानिक लोग जो है उसमें चुंबकीय क्षेत्र को भी देखा, जो कि वायुमंडलीय क्षेत्र स्थितियों को जो है जीवन के रूप में जो है मूल स्थितियों में काफ़ी बदलाव किया गया था। इसके साथ जो है अक्षांश और अन्य भौगोलिक कारकों द्वारा जलवायु में व्यापक क्षेत्रीय विविधताओं के बावजूद जो है अंतराल अवधि के दौरान दीर्घकालिक औसत वैश्विक जलवायु काफ़ी स्थिर रहा। और औसत वैश्विक तापमान जो है कि डिग्री या दो डिग्री, कहने का मतलब एक डिग्री या दो डिग्री के अंतर ऐतिहासिक रूप से पारिस्थितिकी संतुलन और पृथ्वी की वास्तविक भूगोल पर बना रहता है। कहने का मतलब है हमारी पृथ्वी पर किसी जगह जो है एक डिग्री या दो डिग्री का जो है हमारी जो है तापमान में जो है कुछ परिवर्तन बना रहता है। वर्षा के लिया जाए तो वर्षा दोस्त जो है पृथ्वी पर कुछ जगहों पे जो है ज़्यादा मात्रा में बारिश होता है, वर्षा होती है, कुछ जगहों पे जो है कम मात्रा में वर्षा होती है। जो है इसी प्रकार हमारी जो पृथ्वी है कहीं ज़्यादा कहीं कम जो है वर्षा और जो तापमान होता है अलग-अलग माना जाता है। भूशास्त्र भूवैज्ञानिक विज्ञान और ठोस और तरल पदार्थ का अध्ययन है जो पृथ्वी का गठन करता है। भूविज्ञान के क्षेत्र में संरचना, संरचना जो है भौतिक जो है गुण, गतिशीलता और पृथ्वी सामग्री के इतिहास का अध्ययन इसमें शामिल माना गया है। और प्रक्रियाओं जिसके द्वारा वे बनते चले गए हैं और बदलते चले गए हैं, यह क्षेत्र एक प्रमुख शैक्षणिक अनुशासन है। और खनिज और हाइड्रोकार्बन क्या है, खनिज हाइड्रोकार्बन निष्कर्षण प्राकृतिक खतरों के बारे में यह जो है जानकारियाँ प्रस्तुत करती है। कुछ भू जो है तकनीकी इंजीनियरिंग जो है क्षेत्रों और पिछली मौसम और वातावरण को समझने के लिए भी यह महत्वपूर्ण माना जाता है, जिसे भूशास्त्र में जो है इसका जो है चर्चा किया जाता है। भूविज्ञान के अंतर्गत यह विज्ञान के अंतर्गत इसका चर्चा किया जाता है। अक्षय ऊर्जा दोस्त, अक्षय ऊर्जा क्या है? अक्षय ऊर्जा या नवीनीकरण ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा को हम अक्षय ऊर्जा कहते हैं या क्या कहते हैं, नवीनीकरण ऊर्जा कहते हैं। अंग्रेजी में जो है इसे हम रिन्यूएबल एनर्जी, जिसे हम फिर से जो है प्राप्त कर सकते हैं, वे सारी ऊर्जा इसमें जो है शामिल है। किसमें? अक्षय ऊर्जा में शामिल है।
जो प्रदूषण कारक नहीं है तथा जिनके स्रोत का क्षय नहीं होता है, जिसे हम एक बार जो है पुनः उसे प्रयोग में ला सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, जिनके स्रोत या पुनः भरण होता रहता है और ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, ज्वार भाटा से प्राप्त ऊर्जा, बायोमास, जैव ईंधन आदि नवीनीकरण ऊर्जा के जो है कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण माने जाते हैं। जो हमारा अक्षय ऊर्जा है, अक्षय ऊर्जा को हम नवीनीकरण ऊर्जा कहते हैं। नवीनीकरण ऊर्जा का मतलब है जिसे हम जो है रिन्यूएबल कर सकते हैं, रिन्यूएबल जो है एनर्जी के रूप में जो है जानते हैं, जिसका हम जो है एक बार किसी में हम किसी चीज़ का जो है अगर उसमें हम प्रयोग कर कर देते हैं तो वह ऊर्जा जो है हम पुनः जो है उसे वापस जो है कर सकते हैं, उस ऊर्जा को प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, जल विद्युत ऊर्जा, ज्वार भाटा से प्राप्त जो ऊर्जा है या बायोमास, जैव ईंधन आदि जो है, यह जितने प्रकार के इसमें ऊर्जा दिए गए हैं, यह हमारे जो है अक्षय ऊर्जा, नवीनीकरण ऊर्जा के जो है प्रमुख उदाहरण के रूप में यह माने जाते हैं। दोस्त, अक्षय ऊर्जा का महत्व, अक्षय ऊर्जा का महत्व, ये महत्व के बारे में हम जान लेते हैं दोस्त। जो अक्षय ऊर्जा नवीनीकरण ऊर्जा है, इसकी तो हम जान लिए हैं, इस मतलब कि कहाँ कहाँ से कैसे कैसे प्राप्त होता है यह हमारा ऊर्जा। अब हम इसके बारे में जो है महत्वपूर्ण रूप से जानेंगे कि इसका जो है कहाँ कहाँ पे महत्व होता है। जैसे ऊर्जा आधुनिक जीवन शैली का अविभाजन अंग बन गई है। ऊर्जा के बिना आधुनिक सभ्यता के अस्तित्व पर एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लग जाएगा। कहने का मतलब जो हमारा अक्षय ऊर्जा, नवीनीकरण ऊर्जा जो ऊर्जा है, अगर ऊर्जा न अगर रहे तो इससे जो है हमारे जीवन में अस्तित्व में जो है बहुत बड़ा जो है प्रश्न चिन्ह माना जाएगा। अक्षय ऊर्जा जो है अक्षय विकास का प्रमुख स्तंभ माना जाता है। अक्षय ऊर्जा जो है यह ऊर्जा का ऐसा विकल्प है जो असीम, क्या है, लिमिटलेस जो है, लिमिटलेस जो है इसे हम असीम कहते हैं। ऊर्जा का पर्यावरण से सीधा संबंध है। ऊर्जा के परंपरागत साधन कौन कौन से है? कोयला है, गैस, पेट्रोलियम आदि। कोयला, गैस, पेट्रोलियम जो है यह हमारा जो है ऊर्जा के परंपरागत जो है साधन माने जाते हैं, जो कि सीमित मात्रा में होने के साथ साथ पर्यावरण के लिए बहुत हानिकारक है। दूसरी तरफ जो है ऊर्जा के ऐसे विकल्प हैं जो पूर्णीय तथा जो पर्यावरण को हानि नहीं पहुंचाते हैं। कहने का मतलब जो हमारा कोयला, गैस, पेट्रोलियम जो हमारा ऊर्जा के परंपरागत साधन जो हैं, यह पृथ्वी पर जो है कम मात्रा में हो पाया जाता है, लेकिन यह कम मात्रा में होने के साथ साथ जो है हमारे पर्यावरण के लिए बहुत हानिकारक जो है इसे हानिकारक माना जाता है।
दूसरी तरफ़ जो है यह ऊर्जा जो है यह विकल्प जो है विकल्पित है, जो कि पूर्णी तथा जो पर्यावरण को कोई हानि नहीं पहुँचा। कहने का मतलब कुछ इसमें ऐसी भी ऊर्जा है जिससे हम जो है पर्यावरण को कोई हानि नहीं पहुँचा सकता, जो है पर्यावरण से जो है कोई संबंध इस ऊर्जा से नहीं रहता है। वैश्विक गर्मी, ग्लोबल वार्मिंग जिसे हम कहते हैं, तथा जल जो है जलवायु परिवर्तन से बचाव, यह अक्षय ऊर्जा का जो है महत्व माना जाता है। अक्षय ऊर्जा स्रोत वर्ष जो है वर्ष प्रयत्न अबाध रूप से भारी मात्रा में उपलब्ध होने के साथ साथ सुरक्षित, स्वतः स्फूर्त व भरोसेमंद है। कहने का मतलब जो है यह जो है स्वतः स्फूर्त व भरोसेमंद यह ऊर्जा माना जाता है। साथ ही इस जो है इनका समान विवरण भी संभव है। भारत में अपार मात्रा में जैविक पदार्थ, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, बायोगैस व लघु पन बिजली, जो पानी से जो है पन बिजली के रूप जो जो उत्पादन होता है, इसके जो है मुख्य स्रोत माने जाते हैं। इक्कीसवीं शताब्दी का स्वरूप जो है जीवाश्म ऊर्जा के बिना निर्धारित होने वाला है, जबकि बीसवीं शताब्दी में वह उसके द्वारा निर्धारित किया गया था। पूरे विश्व में कार्बन रहित ऊर्जा स्रोत के विकास व उन पर शोध अब प्रयोगशाला के चार दीवारी के बाहर आकर जो है औद्योगिक एवं व्यापारिक वास्तविकता यह बन चुके हैं कौन से अक्षय ऊर्जा के रूप में। भारत और अक्षय ऊर्जा, भारत और अक्षय ऊर्जा देश का पार जो है अपारंपरिक ऊर्जा कार्यक्रम विश्व के इस प्रकार के विशालतम कार्यक्रमों में से एक है। इसके अंतर्गत विभिन्न प्रौद्योगिकी, बायोगैस, समुन्नत चूल्हे, बायोमास गैसीफायर, शीघ्र बढ़ने वाली वृक्ष प्रजातियाँ, जैव जो है जैविक पदार्थ का दहन एवं सह उत्पादन, पवन चक्कियों द्वारा जल निकासी, वायु जो है टरबाइनों द्वारा शक्ति का उत्पादन, सौर तापी व फोटो वोल्ट जो है वोल्टाइक प्रणालियाँ, नागरिक घरेलू तथा औद्योगिक और जल व कचरे से ऊर्जा उत्पादन। यह जो है हमारा अक्षय ऊर्जा नवीनीकरण ऊर्जा है। नवीनीकरण ऊर्जा की जो है यह उदाहरण है। हाइड्रोजन ऊर्जा, समुद्री ऊर्जा, फ्यूल सेल, विद्युत चालित वाहन जैसे बसें हैं, परिवहन के लिए वैकल्पिक ऊर्जा स्रोतों पर जो है कार्य हो रहा है। ये जो है शीघ्रता जो है इसमें कार्य जो है किया जा रहा है, जो कि इस ऊर्जा से जो है चालित वाहन जैसे बसें हैं और परिवहन जो है तमाम हैं, यह इस प्रकार की ऊर्जा से जो है अपना काम कर सकें जिससे पर्यावरण को दूषित न हो सके। आने वाले कुछ हजारों वर्षों में ही हमारे परंपरागत ऊर्जा स्रोत समाप्त हो जाएँगे, जिससे बनने कहने का मतलब है कि जिससे बनाने में प्रकृति ने लाखों वर्ष लगाए हैं, उससे जो है हम कुछ ही मिनटों में समाप्त कर देते हैं। जैसे हमारा गैस, पेट्रोलियम, कोयला, ये जो है, यह जो है लाखों वर्षों से जो है, पहले से जो है यह बना हुआ है, यह जो है पृथ्वी के अंदर दबा हुआ है, जो कि धीरे धीरे यह समाप्त होता चला जा रहा है। कुछ समय ऐसा आएगा कि जो है यह ऊर्जा का स्रोत जो है यह पूर्ण रूप से जो है धीरे धीरे यह समाप्त हो जाएगा। तो कुछ जो है नवीनीकरण ऊर्जा के माध्यम से जो है कुछ जो है बनाने का जो है वैज्ञानिक लोग जो है सोच रहे हैं कि आने वाले समय में जो है कुछ हम कूड़े करकट या किसी अन्य ऐसे पदार्थों से हम ऊर्जा प्राप्त करें जिससे कि जो नवीनीकरण के माध्यम से जिसे हम पुनः प्राप्त कर सकें हमेशा के लिए, जिसे समाप्त न किया जा सके। पर्यावरण प्रदूषण सामाजिक एवं आर्थिक दबाव या राजनीतिक उठापटक समस्या और गंभीर बनाते हैं। अतः नवीनीकरण ऊर्जा स्रोत का विकास व प्रयोग द्वारा इसे हेतु दृढ़ इच्छा शक्ति होना आज की आवश्यकता माना जाता है, जिसे हम अक्षय ऊर्जा के रूप में जानते हैं। प्रश्न पूछ लिया जाता है अक्षय ऊर्जा, तो कंफ्यूजन हो जाती है कि अक्षय ऊर्जा होता क्या है। तो यह अक्षय ऊर्जा को ही हम नवीनीकरण ऊर्जा के रूप में जानते हैं। अब दोस्त हम अम्लीय वर्षा के बारे में चर्चा करेंगे। अम्लीय वर्षा, तो दोस्तों अम्लीय वर्षा के बारे में हम चर्चा करने से पहले दोस्तों आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे हमारे भाई बहन जो नहीं इस चैनल के साथ जुड़े हैं वह इस चैनल के साथ जुड़ सकें और जो है कुछ महत्वपूर्ण टॉपिकों को वह कवर कर सकें। तो दोस्त एक बार शेयर कर दीजिए, फिर हम अपने टॉपिक पे चलते हैं, समय को हम ज़्यादा नुकसान नहीं करेंगे। तो दोस्त अम्लीय वर्षा होता क्या है, हम ये देखते हैं वह जो है अम्लीय वर्षा जो बारिश के समय जो है वर्षा के समय जो है लोग कहते हैं कि पहले जो है पहले बारिश में भीगना नहीं चाहिए। क्यों नहीं भीगना चाहिए? तो उसमें जो है पहला बारिश जो होता है वायुमंडल में जो है तमाम प्रकार के जो हैं प्रदूषण के साथ साथ जो है हमारी कुछ गैसें ऐसी है जो हानिकारक गैसें जो उसमें विद्यमान रहती हैं, जो कि बारिश के जल के साथ जो है वह पृथ्वी पे आ जाती है। इसीलिए जो है जो माना गया है कि पहले बारिश में जो है मानव या जीव जंतु को भीगना नहीं चाहिए, जिससे कि उनके लिए बहुत हानिकारक साबित हो सकता है। तो हम देखते हैं जो है अम्लीय वर्षा क्या है। अम्लीय वर्षा जो है प्राकृतिक रूप से ही अम्लीय होता है। क्या होता है? अम्लीय होता है। इसका कारण यह है कि पृथ्वी के वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन जो है ऑक्साइड जल के साथ क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल और गंधक का तेजाब बन जाता है। वही हमने बताया कि जो हमारे वायुमंडल में कुछ हानिकारक जो प्रदूषण के साथ साथ जो हमारी जो गैसें पाई जाती है, तो वह कौन कौन सी गैसें हैं? वह जो है सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड है। क्या है? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड है, जो कि वर्षा के जल के साथ जो है यह क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल और गंधक का तेजाब के रूप में यह परिवर्तित हो जाता है। अम्ल वर्षा में अम्ल दो प्रकार के वायु प्रदूषण से आते हैं। कौन कौन से? S O two, N O two, sulphur dioxide, nitrogen oxide. ये प्रदूषक प्रारंभिक रूप से कारखानों की चिमनियों, बसों, स्वचालित वाहनों की जलाने से उत्सर्जित होकर वायुमंडल में मिल जाते हैं। जो हमारा ये सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड है, यह जो है बड़े बड़े कारखानों में जो चिमनियाँ होती हैं, कारखानों में जो धुएँ प्रोवाइड होती है, जिस चिमनियों के माध्यम से हमारे वायुमंडल में जो छोड़ी जाती है, तो उसमें जो है सल्फर और नाइट्रोजन का मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में उसमें होता है। जो हमारी सड़कों पे बसों या छोटी वाहनों में जो यह धुएँ के रूप में जो है प्रदूषण होता है, इसमें भी जो है सल्फर और नाइट्रोजन का जो मिश्रण होता है, यह धुएँ के रूप में जो है हमारे वायुमंडल में जो है उत्सर्जित हो जाता है, वायुमंडल में मिल जाता है, जो कि बारिश के समय है जल के साथ क्रिया करके नाइट्रिक अम्ल जो है अम्लीय वर्षा के रूप में जो है नाइट्रिक अम्ल और गंधक जो है गंधक का तेजाब के रूप में जो है यह जल से क्रिया करके हमारे पृथ्वी पर जो है यह वर्षा के रूप में जो है बारिश के रूप में यह नीचे पृथ्वी पर बारिश के रूप में नीचे आ जाता है, जिससे मानव जीव जंतु जो है पहली बारिश में अगर भीग जाएँ उस जल से तो उन्हें जो है इस जल से उनको चर्म रोग जैसे कुछ समस्याएँ जो है यह हानिकारक जो है बहुत हानिकारक माना जाता है। यह चर्म रोग के रूप में जो है यह बहुत कहने का मतलब यह रोग उत्पन्न कर देता है। इसी को हम क्या कहते हैं? अम्लीय वर्षा कहते हैं। अब हम अम्ल वर्षा के दुष्परिणाम, जो अम्ल वर्षा है इस अम्ल वर्षा के कुछ दुष्परिणाम है, हम दुष्परिणाम के बारे में चर्चा करते हैं दोस्तों। तो अम्ल वर्षा के कारण जलीय प्राणियों की मृत्यु, खेतों और पेड़ पौधों की वृद्धि में गिरावट, तांबा और सीसा जैसे घातक तत्वों का पानी में मिल जाना, ये सभी जो है दुष्परिणाम देखे जा सकते हैं। जर्मनी व पश्चिम यूरोप में जंगल के नष्ट होने का कारण भी अम्लीय वर्षा है। मनुष्य पर भी इसका परिणाम गंभीर होता है। कहने का मतलब जो है दोस्त, अम्लीय वर्षा जो है, अम्ल जो है, अम्लीय वर्षा जो है, इसका हमारे पृथ्वी पर बहुत बड़ा जो है दुष्परिणाम माना जाता है, जिससे कि हमारे जो जलीय प्राणी होते हैं, जो जल में पाए जाते हैं, वह जलीय प्राणी जो है यह अम्ल वर्षा के कारण जो इनकी मृत्यु हो जाती है। इसी अम्ल वर्षा के कारण जो हमारे पृथ्वी पर छोटे बड़े पेड़ पौधे पाए जाते हैं। इस अम्ल वर्षा के कारण उसमें पत्तियाँ जो है वह अम्ल वर्षा के कारण जो है पत्तियाँ जो है रोगग्रस्त हो जाती हैं, जिससे वह पत्तियाँ गिर जाती है और पेड़ पौधे जो है सूख करके यह ख़त्म हो जाते हैं। इसके साथ साथ जो है तांबा और सीसा जैसे घातक जो हमारे कुछ तत्व हैं यह पानी में मिल जाते हैं, जिससे कि जीव जंतु जो पानी पीने योग्य है प्राणियों के लिए, जीवित प्राणियों के लिए जो यह सबसे दुष्परिणाम देखे देखने को जो है यह पाया जाता है। जर्मनी और पश्चिमी यूरोप में जो है, जर्मनी एक ऐसा देश है जर्मनी और पश्चिमी यूरोप में जहाँ पे जंगलों के नष्ट होने का कारण जो है यह अम्ल वर्षा जो है यह एक महत्वपूर्ण कारण के रूप में जो है यह माना जाता है। किसी जल जो है अम्ल वर्षा के जल के कारण जो है यहाँ के जंगलों का जो है विनाशकरण माना जाता है, यहाँ का विनाश माना जाता है जंगलों का। और मनुष्य पर भी जो है मनुष्य जो है मनुष्य प्राणी जो हैं इन पे भर जो है इन पर भी जो है यह अम्ल वर्षा का जो है बहुत गंभीर रूप से जो है इसमें दुष्परिणाम पाया जाता है, जिससे जल के माध्यम से इन्हें जो है चर्म रोग और जैसे घातक बीमारियों के रूप में यह जो है मनुष्यों में भी बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अब दोस्त जो है अम्लीय वर्षा जो है इसके तो दुष्परिणाम के बारे में हमने देख लिया। अब इसके समाधान होने का कारण कैसे है, समाधान किससे किया जा सकता है इसे हम, तो इस समस्या का समाधान एक ही प्रकार से संभव है। इसके लिए घातक वायु और पदार्थ के स्रोत जहाँ से प्रदूषण उत्पन्न हो रहे हैं उनको वहीं पर नियंत्रित करना और वे सभी जो है व्यक्ति और संस्थाएँ जो इस विषय पर कार्यरत है उन्हें सारी जानकारी देना। कहने का मतलब जो हमारा अम्ल वर्षा होने का जो है अम्लीय वर्षा होने का जो महत्वपूर्ण कारण है उस कारण को हम वहीं पे समाप्त कर दें तो जो है यह प्रदूषण नहीं फैल पाएगा और इस समस्या का जो है समाधान माना जाएगा। जैसे कि जो ये चिमनियाँ है, कल कारखानों की चिमनियाँ से जो धुएँ निकलती हैं, इसे वायु में न छोड़ करके इसे जो है कुछ ऐसे पदार्थों के माध्यम से, ऐसी जो है टेक्निक के माध्यम से जो है इसमें कम से कम जो है धुएँ का जो है कम से कम प्रदूषण का जो है इससे उत्सर्जित किया जा सके और इसकी ऊंचाइयाँ जो है चिमनियों की ऊंचाइयाँ ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर कर दिया जाए, या तो इसे जो है भूमिगत अंदर जो है जो है धुएँ को प्रवेश कराया जाए और कम से कम जो है यह प्रदूषण फैलाया जाए और वाहनें जो हैं, जो है हमारे सड़कों पे जो वाहनें चल रही छोटी बड़ी जो वाहन परिचालन जो चल रहे हैं, इसको भी जो है कम से कम जो है प्रयोग में लाया जाए। कहने का मतलब जितना कम से कम हो सके प्रदूषण को जो है रोकने का हमारे जो व्यक्ति हैं, जो है इसे कम से कम दूषण जो है प्रदूषण को फैलाएँ, जिससे कि इस समस्या का समाधान हो सके। तो दोस्त, जब से कम से कम जब हमारा पर्यावरण प्रदूषण कम से कम होगा तो हमारा जो है हर समस्या का समाधान जो है माना जाएगा। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा हमारे पर्यावरण को अगर प्रदूषण करेंगे तो पर्यावरण के साथ साथ जीव जंतुओं का विनाश होगा और इस पर्यावरण के साथ हमारे जो है जीवित जो प्राणी हैं उनका भी इस धरती पर जो है जल्द से जल्द विनाश माना जाएगा। इसलिए जो है पर्यावरण को बनाए रखने के लिए प्रदूषण का जो है नियंत्रण करना अति आवश्यक माना जाता है। दोस्तों, इसी में ओजोन ओजोन परत का भी चर्चा होता है। अम्लीय वर्षा के साथ जो है ओजोन परत जो होता है, ओजोन परत, उसकी भी चर्चा हम करेंगे इसमें ओजोन है क्या। तो दोस्त, ओजोन ओ थ्री ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली एक गैस जो कि वायुमंडल में बहुत कम मात्रा, कहने का मतलब कि zero point zero two percent यह हमारे वातावरण में जो है वायुमंडल में बहुत कम मात्रा में यह पाई जाती है। कौन सी? ओजोन गैस, जो कि ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बनने वाली यह ओजोन गैस मानी जाती है। यह तीखे गंध वाली अत्यंत विषैली गैस है। जमीन के सतह के ऊपर अर्थात निचले वायुमंडल में यह एक खरपत जो है खतरनाक, कहने का मतलब जो है यह जमीन के ऊपर जो है हमारी पृथ्वी के ऊपर जो है सतह के ऊपर अर्थात निचले वायुमंडल में यह खतरनाक दूषक साबित होता है, जबकि वायुमंडल की ऊपरी परत ओजोन परत के रूप में यह सूर्य के पराबैंगनी विकिरण से पृथ्वी पर जीवन को बचाती है, जहां इसका निर्माण ऑक्सीजन पर पराबैंगनी किरणों के प्रभाव रूप होता है। ओजोन ऑक्सीजन का एक अपर रूप है, यह समुद्री वायु में उपस्थित होती है। कहने का मतलब जो हमारा ओजोन है यह जो है पृथ्वी के ऊपरी सतह जो है, पृथ्वी पर जो सतह पाई जाती है उस पर अगर ओजोन पाया जाता है तो यह जो है खतरनाक दूषित जो है प्रदूषण होता है। यह जो है वायुमंडल के ऊपरी परत में यह पाया जाता है ओजोन ओ थ्री जो है यह वायुमंडल में ऊपरी परत में पाया जाता है, जो कि हमारे जो सूर्य से जो किरणें आती है सूर्य से, उसमें जो हमारी हानिकारक किरणें जैसे पराबैंगनी किरणें होती है, इस पराबैंगनी किरणों को यह हमारा ओजोन परत जो है अपने अंदर जो है यह समावेशित कर लेता है, जिससे कि पृथ्वी पर यह किरण न पहुँच सके और जीव जंतुओं को यह नुकसान न कर सके, जीव जंतु को प्रभावित न कर सके। तो दोस्त, ओजोन परत जो है यह जो है सूर्य से आने वाली तमाम हानिकारक किरणों को यह अपने अंदर जो है सोख लेती है, समाहित कर लेती है। इसीलिए जो है ओजोन परत जो है, ओजोन परत जो है उसका धीरे धीरे इस वायुमंडल में जो है प्रदूषण जो माना जाता है, जो वायुमंडल जो प्रदूषित हो रहा है, इसी प्रदूषण की वजह से हमारा जो ओजोन परत है वह धीरे धीरे जो है पतली परत बनी चली जा रही है। एक समय ऐसा आएगा कि जो हमारा हानिकारक विकिरण जो किरण थी, जो ओजोन परत रोक रहा था, ऐसा समय आएगा कि उस ओजोन परत को छेद करके, भेद करके हमारे पृथ्वी पर वह किरण जो है प्रवाहित होएगा, हो सकता है, जिससे कि हमारे आने वाले जो है प्राणियों के लिए बहुत हानिकारक माना जाता है, माना जाएगा। इसका इतिहास इतिहास के बारे में जानते हैं। इतिहास ओजोन कैसे नाम पड़ा, कब कैसे, तो इसके बारे में हम इतिहास, इसके ओजोन के इतिहास के बारे में हम तो वान मैरम ने, कौन से वैज्ञानिक हमारे हैं? वान मैरम। वान मैरम ने सन सत्रह सौ पचासी में विद्युत विसर्जन यंत्रों के पास एक विशेष प्रकार की गंध का अनुभव किया। जो हमारे वैज्ञानिक कौन थे? वान मैरम। जो हमारे वान मैरम जो थे वह सत्रह सौ पचासी ईस्वी में विद्युत विसर्जन यंत्रों के पास, जो हमारा विद्युत विसर्जन यंत्र थे, उस यंत्रों के पास एक विशेष प्रकार की गंध का जो है इन्होंने अनुभव किया, जिसका उल्लेख उन्होंने अपने लेखों में किया। 1801 में क्रिक सैक को भी ऑक्सीजन में विद्युत विसर्जन करते समय यही अनुभव हुआ। कहने का मतलब वान मैरम जो थे वह सन सत्रह सौ पचासी ईस्वी में जो है विद्युत विसर्जन कर जो है यंत्रों के पास यह जो है एक विशेष प्रकार की गंध का अनुभव किए, जिसे 1801 ईस्वी में क्रिक सैक ने भी यह ऑक्सीजन में विद्युत विसर्जन करते समय यह अनुभव उनको भी यह प्रोवाइड हुआ। 1840 ईस्वी में जो है सानबाइन, जो सानबाइन हमारे वैज्ञानिक थे, वह 1840 ईस्वी में इस गंध का कारण एक नई गैस को बताया और उन्हें इसे ओजोन नाम दिया। ओजोन नाम देने वाले हमारे वैज्ञानिक कौन हैं? सानबाइन, जो कि 1840 ईस्वी में 1840 ईस्वी में सानबाइन ने इस गंध का कारण का जो है पता लगाया और इस गंध को एक नई गैस के रूप में इन्होंने माना और इसी जो है इसे ओजोन नाम दिया। इस गैस का नाम क्या दिया? ओजोन गैस, जो कि यूनानी शब्द ओजो क्या है? यूनानी शब्द ओजो यानी सूंघता हूँ, ओजो का अर्थ जो होता है सूंघता हूँ पर आधारित था। सन 1865 में सोरेट, जो सोरेट वैज्ञानिक थे 1865 में, उन्होंने यह सिद्ध किया कि यह गैस जो है ऑक्सीजन का एक अपर रूप और इसका अणुसूत्र जो है ओ थ्री माना जाता है। हमारा ऑक्सीजन जो है ओ टू है, इसी का जो है तीन परमाणुओं का मिलकर के जो है ऑक्सीजन ओजोन का निर्माण करता है, जिसे हम ओ थ्री के नाम से जानते हैं। इसका अणुसूत्र होता है क्या? ओ थ्री होता है। यह ऑक्सीजन का एक अपर रूप है जो है सोरट महोदय जो है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में इन्होंने यह सिद्ध करके यह इस गैस का जो है इन्होंने निराकरण किया।